हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani total gas की। और यहाँ पर अगर देखें तो मुझे कुछ कमेंट आए थे कि इसके अंदर अब बाइंग की जा सकती है या नहीं अगले आने वाले वीक में। तो पूरे हफ्ते की हम बात करेंगे, इसका प्राइस कहाँ पर जा सकता है, क्या स्टॉप लॉस रख सकते हैं, रेजिस्टेंट और सपोर्ट दोनों ही के बारे में चर्चा करेंगे। और क्या इसके अंदर सोमवार को खुलते ही क्या बाइंग की जा सकती है? तो हाँ, बाइंग की जा सकती है, इसके अंदर जो है तेज़ी आ सकती है, लेकिन कहाँ तक जा सकती है और इसके रेजिस्टेंट कितने हो सकते हैं और सपोर्ट क्या हो सकता है, ये भी हम चर्चा करेंगे। साथ ही साथ इसके जो नेगेटिव पॉइंट्स है और पॉजिटिव पॉइंट, वो दोनों ही के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो पूरा वीडियो जरूर देखना, तभी जो है आप एक सही डिसीजन ले पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपको रिक्वेस्ट है कि अगर आप नए हैं तो सबसे पहले आपको जानकारी अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। जो भी लोग शेयर मार्केट के अंदर जुड़े हुए हैं आपका प्यार जताए, शेयर जरूर करें अपने अपने सोशल मीडिया ऐप के ऊपर, व्हाट्सअप के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ऐसे ही वीडियोज़ के लिए। और हाँ, कल के दिन जो है कुछ ब्रेकआउट शेयर्स और लॉन्ग टर्म शेयर आइडियाज़ जो है वो मैं कल लाऊंगा। आज जो है थोड़ी सी टाइम की कमी की वजह से थोड़ी सी जो है ये वीडियो में नहीं ला पाया। इन तीनों शेयरों के बारे में हम आज बात करेंगे कि कहाँ तक इसकी जो है रैली जा सकती है। सबसे पहले तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये हाईएस्ट वॉल्यूम है जब तक ये अदानी की और हिंडनबर्ग की जो रिपोर्ट आई थी तब से लेकर यहाँ पर जो इसने साढ़े छः सौ रुपये के आसपास का एक एक लो बनाया था, तब जो वॉल्यूम था उससे भी बेहतर वॉल्यूम है और डिलीवरी भी काफ़ी अच्छी उठी थी। और ये एक न्यूज़ आई थी, आप सबको पता है, इसके बारे में तो आपको पता ही है कि हिंडनबर्ग अदानी, अदानी मामले में सुप्रीम कोर्ट कमेटी की रिपोर्ट, तो पहली नज़र में कोई फर्जीवाड़ा नहीं, सेबी करे आगे की जांच। तो इसके बारे में मैंने फुल डिटेल वीडियो बनाया है, इससे प्रीवियस का वीडियो, इसके पहला वीडियो मेरे चैनल के ऊपर जाइए, वो वीडियो आपको मिल जाएगा जिन्होंने नहीं देखा वो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। और इसी वजह से जो इस खबर के चलते इसके अंदर तेज़ी आई थी। लेकिन साथ ही साथ कुछ इसके अंदर जो है एक ये ओवरसोल्ड भी था, तो एक बहाना चाहिए था इसको तेज़ी आने का, तो वो बहाना भी यहाँ पर मिल गया इसको। अब इसके अंदर अगर देखें तो ये एफ आई एस की होल्डिंग आप ज़रा देखें, यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, क्योंकि अब यहाँ पर पहले तो मैं नेगेटिव जो पॉइंट है उनके बारे में चर्चा करना चाहूँगा। तो टोटल जो है दो नेगेटिव पॉइंट यहाँ पर दिख रहे हैं और पॉजिटिव पॉइंट भी अगर देखें तो वो भी जो है दो दिख रहे हैं। पहला नेगेटिव पॉइंट है इसका वैल्यूएशन, जो कि इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, क्योंकि आप सब जानते हैं कि इसका वैल्यूएशन जो है दूसरे इसके जो पीयर्स है इनके मुकाबले ज़्यादा है, लेकिन वो पिछले दो तीन साल से थोड़ा बहुत ज़्यादा ही रहा। और इसकी वजह है कि इसका जो ग्रोथ है फ्यूचर के अंदर जो है इसकी अपॉर्चुनिटी अभी जो दिख रही है वो अच्छी दिख रही है। इसी वजह से मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं थोड़ा सा इसका वैल्यूएशन अभी इसका जो पी रेशियो है वो हंड्रेड के ऊपर है। लेकिन साथ ही साथ ये जो एफ आई दूसरी जो नेगेटिव पॉइंट है, पहला जो पॉइंट है इतना महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन दूसरा जो पॉइंट है तो वो थोड़ा सा जो है, क्योंकि इसके एफ आई एस के अंदर जैसे कि आप देख पता होगा कि एम एस सी आई का एक न्यूज़ आई थी कि वो लोग जो है इसके अंदर शेयर अपने बेच सकते हैं अपनी होल्डिंग, और वो मामला जो है इकतीस मई मतलब कि अगले हफ्ते या फिर जो है इकतीस मई तक, इस महीने के अंत तक जो है पूरा का पूरा जो टोटल इसके एक अनुमान के मुताबिक एक करोड़ और अस्सी लाख शेयर थे उसके पास, उतने जो है ये बेच सकते थे। इसमें से ज़्यादातर शेयर जो है मुझे ऐसा लग रहा है कि वो बेच चुके होंगे, अब थोड़े बहुत शेयर बाकी हो गए, तो ये जो है अभी भी थोड़ी सी बिकवाली कर सकते हैं ऊपरी लेवल के ऊपर जब ये अगर जाएगा तो कहाँ तक जाएगा ये जो है मुझे ऐसा लग रहा है कि सात सौ, सात सौ बीस, सात सौ पचास से आठ सौ रुपये के जोन में जो है कहीं ना कहीं बीच में इसकी बिकवाली आ सकती है। तो ये एक जो है नेगेटिव पॉइंट हो गया। साथ ही साथ ये जो वैल्यूएशन की मैंने बात की वो भी एक जो है छोटा सा पॉइंट है कि इसकी वैल्यूएशन ज़्यादा अभी थोड़ी सी इसके पीयर के मुकाबले ज़्यादा है, तो यहाँ पर हम शॉर्ट टर्म की बात करेंगे और लॉन्ग टर्म की भी। तो यहाँ पर अगर देखें तो शॉर्ट टर्म की हम बात करेंगे फिलहाल आने वाले पूरे हफ्ते में, तो जो बायर्स है वो हो सकता है कि ऊपरी लेवल के ऊपर अगर ये जाए 750 के आसपास, और वहाँ पर अभी इसका प्राइस 700 से नीचे चल रहा है लेकिन 750 के आसपास है, तो वहाँ पर जो है वो थोड़ा सा रुक सकते हैं क्योंकि इसके वैल्यूएशन जो है पीयर्स के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा है, तो वो अपनी जो लिमिट है नीचे डालने की शुरू करेगी, ये 750, 720 और 700 के बीच। तो इसी जोन में जो है ये बाय करना चाहेंगे और ये उनको और साथ साथ इसको पता है कि ये लोग अगर इसके अंदर बेच सकते हैं, इनको अपना माल बेचना है तो ज़्यादा पैसे न मतलब कि न दे और नीचे में खरीदने की कोशिश करें, और मतलब कि सात सौ रुपये, सात सौ बीस और सात सौ पचास के जोन में। तो ये एक जो है नेगेटिव पॉइंट हो गया। और सबसे पहले तो एफ आई एस की इसके अंदर हम पिछले क्वार्टर में किया हुआ था वो आप छोटा सा आपको डिटेल देना चाहूँगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सत्रह पॉइंट पच्चीस से घटकर जो है इसकी हिस्सेदारी सोलह पॉइंट बत्तीस के आसपास रही मार्च क्वार्टर में। एक परसेंट के आसपास जो है इसके अंदर डिक्रीजमेंट हुई है, कम हुई है इसकी हिस्सेदारी। और इसकी जो स्कीम है छः सौ तीस एफ आई एस इसके अंदर घुसे हुए थे, उसके अंदर जो पाँच सौ तिरसठ रह गए अब। लेकिन अभी भी कुछ कई एफ आई एस जो है वो सभी के सभी इसके अंदर नहीं बेच रहे हैं, वो भी जो है देखने लायक बात है, कुछ ही एफ आई एस है वो बेच रहे हैं। साथ ही साथ ये जो गोल्डमैन सैक्स की भी रिपोर्ट आई थी वो भी थोड़ा बहुत जो है अभी माल इसके अंदर बेच सकते हैं। लेकिन ये कहीं ना कहीं जो कल हुआ शुक्रवार को वो काफ़ी अच्छा रहा, अच्छी खासी डिलीवरी उठी, इसके मैं आपको नंबर्स भी दिखाऊंगा। तो इसी तरीके से अगर बाइंग आती है तो इस ये जो सारा का सारा जो जितना भी ये लोग बेचना चाहते हैं वो जो नए बायर्स इसके अंदर आते रहे तो ये बढ़िया बात रहेगी कंपनी के लिए। साथ ही साथ म्यूचुअल फंड की अगर बात करें तो उसके पास थोड़ा सा माल अवेलेबल है। और यहाँ पर अगर देखें तो आगे बताया जा रहा है कि ये जो अभी इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न ही देख ले तो प्रमोटर के पास 75% के आसपास का माल है। एफ आई एस के पास अभी अगर देखें मार्च क्वार्टर में तो सोलह परसेंट का माल अवेलेबल है। डी आई एस के पास अगर देखें तो सिक्स पॉइंट वन परसेंट है। ये जो है अनचेंज है पिछले क्वार्टर मुकाबले इस क्वार्टर में। इसके अंदर मुझे ऐसा लग रहा है कि एल आई सी भी शामिल होगा, इसके पास अच्छी खासी होल्डिंग है। और साथ ही साथ पब्लिक ने जो है इसके अंदर अच्छा खासा एक परसेंट के आसपास का माल उठाया है। एक परसेंट कम नहीं है, एक लाख करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप था जब ये हज़ार रुपये के आसपास था, तो तकरीबन इसके अंदर हज़ार करोड़ के आसपास जो है पब्लिक ने जो है रिटेलर्स ने खास करके, मैंने उसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न भी बताई थी, आप लोगों को याद होगा, हज़ार करोड़ के आसपास की खरीदारी की है और रिटेलर ने। यहाँ पर अगर देखें तो वॉल्यूम की अगर बात करें तो एन एस ई और बी एस ई दोनों का डेटा मिलाकर अगर देखें तो कल के दिन एक ही दिन में इकतालीस लाख शेयर की जो है यहाँ पर डिलीवरी उठी है। इकतालीस लाख शेयर बहुत ही बड़ा ये जो है अमाउंट है। और अगर पूरे हफ्ते की बात करें तो ऑन एवरेज हर दिन अगर देखें तो अठारह लाख शेयर की डिलीवरी उठी। साथ ही साथ अगर मंथली बात करें तो हर दिन पूरे महीने हर दिन ऑन एवरेज सत्रह लाख की डिलीवरी उठी है। काफ़ी बढ़िया बात है ये। काफ़ी ज़्यादा शेयर जो है इसकी बाइंग हो चुकी है, जिनको वो मतलब कि एफ आई एस को जिनको एम एस सी आई वालों को बेचना था, मुझे ऐसा लग रहा है कि काफ़ी ज़्यादा शेयर जो है इसके अंदर उन्होंने बेच दिए होंगे और नए बायर्स इसके अंदर आ गए होंगे। साथ ही साथ एक इसने एक कैंडल बनाई है बुलिश एंगल्फिंग, ये मैं जो है आपको बताना चाहूँगा, इसके बारे में एक्सप्लेन भी करना चाहूँगा। तो ज़रा इस कैंडल को देखिए, ये शुक्रवार की कैंडल है, इसको कहते हैं, ये जो कैंडल है ग्रीन कलर की, इसको कहते हैं बुलिश एंगल्फिंग। बुलिश एंगल्फिंग मतलब कि ये जो प्रीवियस कैंडल थी ये बेयर कैंडल थी, डिस्क पाँच परसेंट का लोअर सर्किट था, उसको जो है ये कैंडल पूरा का पूरा जो है एब्जॉर्ब कर गई, खा गई इसको। अगर आसान भाषा में मैं समझाऊँ तो ये बुल्स जो है वो बेयर्स को खा गए।
इस तरीके की जो है इसका, इसकी डेफिनेशन है। पूरी कैंडलस्टिक पैटर्न की जो एक सीरीज़ में लाने वाला हूँ, तो तब तक के लिए सब्सक्राइब जरूर कर ले, जब मेरे पाँच हज़ार सब्सक्राइबर हो जाएंगे। तो ये जो है कैंडल, ये एक बुलिश कैंडल मानी जाती है और ये जो है रिवर्सल का संकेत देती है। ये ये सबसे बड़ा पहला जो है पॉजिटिव पॉइंट से मैंने बोला था, नेगेटिव पॉइंट आपको बता दिया, पॉजिटिव पॉइंट भी ये है। तो ये सबसे बड़ा, और ये जो ऐसी कैंडल बनती है तो बहुत ही कम बार ऐसा होता है कि इसका असर नहीं होता। ज़्यादातर जो है ये तभी चालू होती है जब इसके अंदर शेयर के अंदर जो है एक रिवर्सल स्टार्ट होना होता है। और ये काफ़ी दिनों से यहाँ पर घट रहा था, अब यहाँ पर जो है ये रिवर्सल के संकेत दिख रहे हैं। और अब इसके अंदर आ, मतलब कि इसका स्टॉप लॉस क्या रखना चाहिए, तो इसका भी एक रूल्स है, नियम है इस कैंडलस्टिक पैटर्न का। इसका जो लो है यही इसका स्टॉप लॉस रहना चाहिए। इसका असर तभी जब तक इसका लो बरकरार है, इसके ऊपर ये शेयर है, तब तक जो है इसका असर चालू रहेगा आने वाले पूरे वीक में, और इसके अंदर अब तेज़ी आ सकती है। तो ये बात जो है आप नोट करके रख सकते हैं। पूरे बुल्स को ये जो सॉरी पूरे बेयर्स को, मंदी वाले को जो है ये खा गए बुल्स, तेज़ी वाले। यहाँ पर आप साफ साफ देख सकते हैं, ये जो कैंडल है आप देख सकते हैं कि ऊपर से लेकर नीचे तक पूरी की पूरी ये जो कैंडल है, ये रेड कलर कैंडल, उसको जो है इसका अंदर जो है समा गई ऊपर से लेकर नीचे तक, और इसको कहते हैं बुलिश एंगल्फिंग कैंडल। तो चलिए आगे मैं स्टार्ट करता, हम बढ़ते हैं। यहाँ पर सबसे पहले तो इसका पंद्रह मिनट का चार्ट हम देख लेते हैं। यहाँ पर अगर देखें तो एक ये लोअर सर्किट पे लोअर सर्किट लग रहा था, यहाँ पर सवेरे एक बिल्कुल वॉल्यूम नहीं था, आखिर में एक घंटे एक बजे के आसपास एक इसके अंदर वॉल्यूम देखने को मिलता है और फिर इसके अंदर तेज़ी आती है और ये ऊपरी लेवल के ऊपर बंद होता है। फाइव मिनट के चार्ट के ऊपर भी देखेंगे तो वही है जिस इसके अंदर आपको हालांकि अच्छा समझ में आएगा। यहाँ पर अगर देखें तो एक अच्छा खासा वॉल्यूम था, लेकिन यहाँ पर फिर से लोअर सर्किट लग गया था सब दोपहर में एक बजे, लेकिन आखिर में दो ढाई बजे के आसपास फिर से अच्छा खासा वॉल्यूम हुआ और फिर जो है इसने एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली इसके अंदर। और यहाँ पर माफ़ करना, तो टेक्निकल प्रॉब्लम थी। और यहाँ पर अगर देखें तो ये इसका डेली चार्ट है, इसके अंदर मैंने ये बोलिंजर बैंड भी लगाया है। तो इसका रीज़न ये है कि ये तेज़ी आई तो कहाँ तक आ सकती है। कल मैंने बताया था जो इसका रिट्रेसमेंट है, ये जो करेक्शन आया है ऊपर से यहाँ से शुरू हुआ था करेक्शन, जब ये हज़ार रुपये के करीब था, नीचे में यहाँ तक आया, तकरीबन ऊपर से नीचे तक ये तीन सौ साठ रुपये तक जो है गिरावट आई है। वन वे, ये वन वे गिरावट थी। अब उसका रिट्रेसमेंट भी, भी हम देखेंगे, कल भी मैंने बताया था, लेकिन अब फिर मैं उसको शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले ये इसका बोलिंजर बैंड का जो है इंडिकेटर है, ये भी काफ़ी ज़्यादा काम का है, तो इसको भी आप देखिए। इसका ये जो बीच का ये बीच की लाइन है, ये यहाँ तक ये जो है इसकी रैली जा सकती है। और मतलब कि यहाँ पर अगर देखें तो ये हर दिन साथ ही साथ ये भी मैं बता दूं कि चेंज होता रहता है। जब से हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई तब से लेकर अब तक ये जो है इसके अंदर ही ये काम करता रहा और काफ़ी ज़्यादा जो है ये इंडिकेटर है जो कि एक ऊपर ही सिरे पे प्रॉफिट बुकिंग आ रही थी, नीचे के ऊपर आए तब इसके अंदर बाउंस आ रहा था। साथ ही साथ अब यहाँ पर इसने जो है इस बोलिंजर बैंड को तोड़ा था, जब इसने आठ सौ रुपये का लेवल ब्रेक किया था तभी जो है मैंने इसके अंदर बताया था कि इसके अंदर अब तेज़ करेक्शन और आ सकता है, और ये बिल्कुल वही हुआ। लेकिन अब इसके अंदर जो है अंदर आना शुरू हुआ है, ये जो निचली लाइन है उसके अंदर ये जो अब आ चुका है। तो अब जो है इसका ये कहीं ना कहीं रिवर्सल की अगर तैयारी करें तो ये जो इसका मिडिल लाइन है यहाँ तक ही आ सकता है। ये तो है साढ़े आठ सौ रुपये, लेकिन अगर तीन चार दिन की बात करें, पूरे हफ्ते की बात करें तो ये जो है नीचे आ रहा है, तो ये कहीं ना कहीं आठ सौ रुपये के आसपास आ सकता है। तो एक तो ये टारगेट जो है इसका हो सकता है। उससे पहले भी कुछ रजिस्टर है, उसके बारे में भी हम आगे चर्चा करेंगे। और ये इसका आर एस आई का लेवल है जो कि अभी सत्ताईस के आसपास है। कल ये जो जब करेक्शन में इक्कीस तक गया था, तो इसके अंदर भी अगर देखें तो कहीं ना कहीं ये एक ऊपर तेज़ी का एक संकेत यहाँ पर जो है दे सकता है, क्योंकि अभी ओवरसोल्ड कैटेगरी में है तो थोड़ी बहुत इसके अंदर जो है अभी जो है तेज़ी आ सकती है, एक बाउंस बैक अभी एक्सपेक्टेड है। और ये मतलब कि इसका फिर से ये बोलिंजर बैंड है, लेकिन यहाँ पर अगर देखें तो इसका वीकली चार्ट जब हमने लगाया तो यहाँ पर भी एक ये जो सवा आठ सौ रुपये है इसका फाइव वीक का मूविंग एवरेज आप देख सकते हैं जब से हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई तब से इसके ऊपर ये टिका नहीं है, ये जो ऑरेंज कलर की लाइन है, तो ये फिर से जो है वहाँ पर जाने की कोशिश कर सकता है। लेकिन ये सवा आठ सौ रुपये जो है आने वाले हफ्ते में ये ये भी चेंज हो जाएगी, क्योंकि ये ऑरेंज कलर की लाइन भी नीचे मूव हो रही है। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये साढ़े सात सौ से लेकर सात सौ अस्सी रुपये तक जो है ये फाइव वीक का मूविंग एवरेज जा सकता है। तो ये लेवल भी जो है एक अच्छा खासा एक रेजिस्टेंस फेस यहाँ पर भी इसको करना पड़ सकता है। सारे का सारे रजिस्टेंस जो है आप नोट करके रखिए, आगे जो है आखिर में जो है फिर से इसके ऊपर भी मैं चर्चा करूँगा। और ये इसका आर एस आई अगर देखें तो वीकली चार्ट के ऊपर भी देखें तो ये ओवरसोल्ड है, ये भी आप नज़र में रखिए। वीकली चार्ट के ऊपर अगर देखें तो अभी ये ट्वेंटी सेवन के आसपास है, तो इसके अंदर आने वाले हफ्ते में अगर तेज़ी आती है तो ये तकरीबन थर्टी तक जा सकता है। तो एक बाउंस बैक इसके अंदर आना एक एक्सपेक्टेड है और पॉसिबल यही है कि इसके अंदर करेक्शन आए उससे तो जो है एक ज़्यादा पॉसिबिलिटी ये है कि इसके अंदर एक बाउंस बैक आ सकता है, मतलब कि मंदी के बजाय तेज़ी आना का चांसेस ज़्यादा लग रहा है। और साथ ही साथ एक चीज़ और है इसके अंदर जो मैं बार बार बोल रहा था कि ये दो हज़ार इक्कीस का ये जो लो था यहाँ पर ये था, था तकरीबन सात सौ अस्सी रुपये, तो इसको इसने तोड़ कर ये नीचे आया था, तो फिर से ये अब यहाँ तक जा सकता है और यहाँ पर इसको एक रेजिस्ट, रेजि, जो है रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि पहले जो सपोर्ट था वो जो है अब रेजिस्टेंस बन सकता है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो पिछले महीने की कैंडल थी इसने जो है इसी के आसपास का एक सपोर्ट लिया था और उसके बाद इसके अंदर अच्छी खासी तेज़ी आई थी। यहाँ पर अगर देखें तो हज़ार रुपये तक गया था, बीस परसेंट के आस, पच्चीस परसेंट के आसपास की एक्चुअली यहाँ पर तेज़ी आई थी। यहाँ पर मैंने बोला भी था जब मैंने वीडियो बनाया था। और यहाँ पर अगर देखें तो ये भी एक लेवल है सात सौ अस्सी से आठ सौ का जो जोन है वो एक तगड़ा रजिस्टेंस इसके लिए बन सकता है आने वाले हफ्ते में। और ये इसका वीकली चार्ट है। तो अगर मीडियम टू लॉन्ग टर्म की बात करें, फिलहाल हम शॉर्ट टर्म की ही बात करेंगे, लेकिन ये मैं आपको इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूँ कि अब इसके अंदर ये एम एस सी डी की अगर बात करें तो इसके अंदर अगर आने वाले हफ्ते में पूरे हफ्ते में अगर कुछ ज़्यादा अच्छा रहा, फिलहाल तो ये जो सात सौ अस्सी से आठ सौ का जो जोन है वही जो है काफ़ी बड़ा रेजिस्टेंस यहाँ पर साबित हो सकता है, लेकिन उसको भी पार करता है, कुछ बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ आती है तब की बात है। और अगर ये पाँच पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगाते लगाते अगर ये नौ सौ रुपये तक जाता है, याद रखिए इस लेवल को एक ही हफ्ते में, कल आ, मतलब कि आने वाले हफ्ते में, तो जो है यहाँ पर ये एम एस सी डी का एक बुलिश क्रॉसओवर बन सकता है। और ये जो क्रॉसओवर है अगर वीकली चार्ट है ये ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो अब जो है इसके अंदर तेज़ी ज़्यादा इंटेंसिफाई हो सकती है आने वाले दिनों के अंदर। फिर ये हज़ार रुपये को फिर से, फिर से जो है टच कर सकता है आने वाले हफ, एक हफ्ते में ये जो है नौ सौ तक जाएगा, उसके बाद जो है ये हज़ार रुपये तक भी फिर से जा सकता है। लेकिन नौ सौ रुपये तक जाना और वहाँ पर टिकना वो ज़रूरी है आने वाले हफ्ते में ही। और इसका एक रीज़न है, यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ कि ये जो इसका नौ हफ्ते का मूविंग एवरेज है, ये भी वीकली चार्ट है, नौ हफ्ते का मूविंग एवरेज, ये जो ऊपरी लाइन है जो पीले कलर की लाइन है, तो इसको जो है जब से हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई इसको इसने टच नहीं किया है अब तक। साथ ही साथ ये जो फाइव वीक की मूविंग एवरेज है उसके ऊपर भी ये टिका नहीं है। तो अगर ये अभी नौ सौ तैंतीस का लेवल बता रही है नौ वीक की मूविंग एवरेज, लेकिन ये यहाँ पर अगर देखें तो आने वाले हफ्तों में, आने वाले वीक में जो है ये नौ सौ तक आ सकती है, क्योंकि ये भी जो है नीचे आ रही है। तो यहाँ तक अगर ये जाता है तो जो है एम एस सी डी का एक बुलिश क्रॉसओवर बन जाएगा और उस वजह से जो है इसके अंदर एक टेक्निकली लेवल अगर देखें तो तेज़ी जो है एक मीडियम टर्म की बात करें, दो से तीन महीने में एक ज़्यादा तेज़ी इसके अंदर आ सकती है। यहाँ पर पॉसिबिलिटी की मैं बात कर रहा हूँ और ये कंडीशन अप्लाई है कि ये नौ सौ रुपये तक जाए एक ही वीक में, आने वाले वीक में, और वहाँ पर ये टिके। और साथ ही साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ कि वॉल्यूम भी वो जितना इस हफ्ते में रहा। तो ये तो रही medium to long medium term की बात। और फिलहाल हम देखें तो अगर शॉर्ट टर्म की ही हम बात करेंगे सबसे पहले तो इंपॉर्टेंस ज़्यादा वही है, इसीलिए मैं इसके ऊपर डेली अपडेट लाता रहता हूँ ताकि जो है इससे जो है ज़्यादा बेहतर एक अंदाज़ा मिल जाता है। तो यहाँ पर अब अगर इसके सपोर्ट और रेजिस्टेंस की सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, पूरे हफ्ते की अगर बात करें तो सबसे पहले अभी इसका छः सौ अट्ठासी रुपये का प्राइस है। नीचे में इसका सपोर्ट देखें तो छः सौ पचास रुपये है क्योंकि ये प्रीवियस सपोर्ट भी था। उसके नीचे अगर देखें तो छः सौ तीस रुपये का लेवल जो कि इसका लो था इसी के आसपास, यहाँ पर इसने जो है एक यहाँ से इसने रिवर्सल की शुरुआत की। और साथ ही साथ ये जो बुलिश एंगल्फिंग का जो पैटर्न है, ये कैंडल है, इसका भी जो अगर लो भी यही है, तो ये एक सबसे बड़ा जो है सपोर्ट है। उसके बाद देखें तो छः सौ रुपये का जो जोन है, यहाँ पर एक देखें तो फंडामेंटली एक वैल्यू बाइंग या फिर आप कह सकते हैं कि अच्छी खासी वैल्यू है। तो छः सौ रुपये का ये तीनों के तीनों जो है सपोर्ट है। रजिस्टेंस मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर अगर देखें तो सबसे बड़ा इसका रजिस्टेंस जो है शुरुआत करें तो सात सौ बीस का जोन है, उसके बाद देखें तो सात सौ पचास और फाइनल देखें इसके भी पहले अगर देखें तो सात सौ अस्सी से आठ सौ रुपये का जोन, ये तीनों के चारों के चारों अगर देखें तो रेजिस्टेंट है। और एक चीज़ और मैं कल की जो समरी है वो आपको बता दूँ, और ये जो मैंने लेवल्स बताई इसको आप नोट करके रखिए, और अगर किसी को बाइंग करनी है तो हाँ कर सकते हैं। फिर से मैं बताता हूँ कि इसके अंदर तेज़ी आ सकती है, तेज़ी के संकेत है, लेकिन स्टॉप लॉस ज़रूर रखिए, अपनी कैपेसिटी के अनुसार ट्रेड ले अगर आप ट्रेड लेना चाहते हैं तो। और साथ ही साथ अब यहाँ पर अगर देखें तो ऊपर से नीचे अगर ये जो रैली स्टार्ट मतलब कि करेक्शन आया था वो तीन सौ साठ रुपये का करेक्शन था। कल भी मैंने बोला था इसके अंदर अगर देखें तो सबसे पहले तो 25 परसेंट, उसके बाद देखें तो 33 परसेंट, फिर 50 परसेंट, ये सारा का सारा जो है रिट्रेसमेंट है। और 50 परसेंट के बाद क्या आता है तो आता है 67 परसेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट और फाइनल अगर देखें तो 100 परसेंट। ये जो इसके अंदर तेज़ी आई थी छः सौ पचास से, अब उसका जो फिफ्टी परसेंट रिट्रेसमेंट और ये करेक्शन था वो जो है हंड्रेड परसेंट के आसपास जो है यहाँ पर फिर से जो है एक छः सौ पचास के आसपास आया, तो ये हंड्रेड परसेंट का जो है एक रिट्रेसमेंट हो गया, नीचे से ऊपर ये बाउंस बैक आया था और फिर यहाँ पर छः सौ पचास के आसपास इसने बाउंस बैक लिया है। तो यहाँ पर अगर देखिए अब ये करेक्शन आया तीन सौ साठ रुपये का, इसका फिफ्टी ट्वेंटी फाइव परसेंट कितना होगा तो वो एक्चुअली होगा नब्बे रुपये, थर्टी थ्री परसेंट कितना होगा तो वो होगा एक सौ बीस रुपये, फिफ्टी परसेंट कितना होगा तो वो होगा एक सौ अस्सी रुपये। इन तीनों को ही जो है आप ये छः सौ तैंतीस रुपये का जो है उससे जो है जोड़ दीजिए और यही जो है आपका एक रजिस्टर बन सकता है। तो मतलब कि सबसे पहले तो सात सौ बीस रुपये के आसपास, एक तो सात सौ बीस रुपये के आसपास का जोन, उसके बाद अगर एक सौ बीस रुपये इसको जोड़े तो सात सौ पचास और अगर एक सौ अस्सी रुपये इसके अंदर जोड़े तो तकरीबन आठ सौ रुपये का जोन। तो ये तीनों के तीनों रजिस्टेंट है। और एक चीज़ आपको रजिस्टेंट की मैं बात बताऊँ, ये तीनों ही जो है फास्ट मूविंग एवरेज है, फाइव डेज, नाइन डेज और इक्कीस दिन का मूविंग एवरेज। तो ये भी और ये हर दिन चेंज होती रहती है, तो इसके ऊपर भी हम अपनी नज़र रखेंगे। ये भी जो है एक अच्छा खासा रजिस्टेंट इसकी यहाँ पर भी मिल सकता है। सबसे पहले तो ये फाइव डेज़ का मूविंग एवरेज जो कि इसी के आसपास अभी ये काम कर रहा है, सोमवार को जब ये खुलेगा तब ये सात सौ दस के आसपास हो सकता है। साथ ही साथ ये नाइन डेज़ का मूविंग एवरेज जो कि साढ़े सात सौ के करीब है और फाइनल जो ये इक्कीस दिनों का मूविंग एवरेज है, ये आने वाले हफ्तों में तीन चार दिन के बाद ये भी अगर देखें तो आठ सौ रुपये के करीब करीब हो सकता है। तो एक आठ सौ रुपये तक जो है ये रैली अगर सब कुछ अच्छा रहा तो इसके ये रैली जो है ये आठ सौ रुपये तक शॉर्ट टर्म में आने वाले हफ्ते में जा सकता है। बीच बीच में कौन से जो रेजिस्टेंट है वो भी मैंने आपको बता दिए। और अगर किसी को बाइंग करनी है तो कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा मुझे कमेंट आते हैं कि क्या हम सर इसके अंदर बाइंग कर सकते हैं, अभी बाई करने का मौका है। तो हाँ, अगर आपको बाइंग करनी है तो कर सकते हैं, लेकिन आप स्टॉप लॉस ज़रूर रखें और अपनी कैपेसिटी के अनुसार ट्रेड लें। एक ही शेयर के अंदर जो है पूरा पैसा ना फंसा दे, बस मैं यही बात बताना चाहता हूँ। और यहाँ पर अगर देखें तो ये जैसे कि बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न बनी है तो ये एक तेज़ी का इशारा है टेक्निकल लेवल के, टेक्निकल भाषा में अगर बात करें तो, तो ये भी आप जो है नोट कर कर रखें। और साथ ही साथ अच्छा खासा वॉल्यूम भी है। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.